Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में भी चलेगी बुलेट ट्रेन। झारखंड के लोगों को भी बुलेट ट्रेन का तोहफा मिलने वाला है। बता दें, धनबाद से होकर चलेगा। केंद्र सरकार ने वाराणसी से हावड़ा तक बुलेट ट्रेन चलाने की योजना बनाई है, जिसमें ये प्रस्ताव है कि इसे झारखंड के पथ से भी चलाया जाएगा। इसके लिए राज्य के कई जिलों में सर्वे का काम हो रहा है। बता दें, गिरिडीह के बगोदर इलाके में भी काम पूरा हो गया है। अभी केंद्र के निर्देश पर धनबाद में सर्वे किया जा रहा है। इससे लोगों में उत्साह का माहौल है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ग्रोवर इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड इसके लिए जिम्मेवारी सौंपने गई है। अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप कैंप में झारखंड की निशिका का चयन। झारखंड स्टेट प्रमोशन सोसाइटी की कैडेट निशिमा कुमारी का चयन जमशेदपुर में चल रहे फीफा वर्ल्ड कप अंडर 17 के भारतीय कैंप के लिए किया गया है। बता दें, रविवार को धनबाद में आयोजित स्काउटिंग ट्रायल कैंप के दौरान निशिमा की प्रतिभा को देखकर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के चयनकर्ता एलेक्स एम्ब्रोज ने इस खिलाड़ी को सीधी जमशेदपुर में चल रहे कैंप में भेजने का निर्देश दिया है। झारखंड में टीकाकरण को रफ्तार देने में जुटी सरकार। राज्य में बच्चों का कोरोना टीकाकरण शुरू होने से पहले 18 साल से ऊपर के सभी लोगों को सरकार टीके का पहला डोज लगा देना चाहती है। इसे लेकर राज्य में टीकाकरण में गति लाने का प्रयास हो रहा है। बता दें, प्रतिदिन तीन लाख लोगों को टीका देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में अधिकतम दो लाख से अधिक लोगों को एक दिन में टीका दिया जा चुका है। बिहार से झारखंड के लिए चलेगी सीधी बसें। अब उत्तर बिहार से झारखंड जाना और भी आसान हो जाएगा। इसके अलावा निजी ऑपरेटरों की अपेक्षा भाड़ा भी कम लगेगा। बता दें, झारखंड परिवहन विभाग उत्तर बिहार के आठ जिलों से झारखंड के विभिन्न जिलों के लिए बसों का परिचालन कराएगा। इसके तहत 200 से ज़्यादा रूट झारखंड के बस मार्ग से जुड़ेंगी। बता दें, झारखंड राज्य परिवहन विभाग के अनुसार बिहार के मुजफ्फरपुर से रांची, टाटा, धनबाद और बोकारो के लिए बसें चलेंगी। हालांकि इन रूटों पर पहले से ही दो दर्जन से अधिक बसों का परिचालन हो रहा है, लेकिन अभी जो बसें चलेंगी उसमें निजी बसों की अपेक्षा 10 से 25 फीसदी तक भाड़ा कम होगा। साइबर अपराधी ने उड़ा लिए झारखंड के सरकारी खजानों से 22 करोड़ रुपए। पटेल अमित चंदूलाल नामक साइबर अपराधी ने फर्जी चेक के सहारे सरकारी खजाने से 22 करोड़ रुपए की निकासी की है।
इसने दूसरों की मदद से फर्जी चेक के सहारे सरायकेला, पलामू और गुमला के स्टेट बैंक स्थित सरकारी खातों से पैसे की निकासी की। इसमें बाईस पॉइंट छः जीरो करोड़ रुपए भू अर्जन कार्यालय के और शेष रकम कल्याण विभाग की थी। जांच में मामला खुलासा होने के बाद कल्याण विभाग के 9.05 करोड़ रुपए साइबर अपराधी के खाते से वापस सरकारी खाते में लाए जा सके हैं, लेकिन शेष रकम की निकासी अपराधी कर चुके हैं। हैदरनगर में 101 लोगों पर प्राथमिकी के विरोध में दूसरे दिन भी बाजार बंद। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री एवं वरिष्ठ भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पलामू के हैदरनगर में 101 लोगों पर प्राथमिकी पूर्वाग्रह से ग्रसित है। हैदरनगर में दुर्गा पूजा की प्रतिमा विसर्जन जुलूस रोके जाने के विरोध में हैदरनगर में दूसरे दिन भी दुकान बंद रही। प्रखंड प्रशासन व पुलिस जोर से जुलूस रोके जाने व 101 लोगों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज किए जाने का हैदरनगर के व्यवसायियों व अन्य संगठन विरोध कर रहे हैं। अनिश्चितकालीन बंदी की घोषणा कर रखी है। झारखंड आदिवासी विकास समिति का हुआ विस्तार। झारखंड आदिवासी विकास समिति के कार्यकारी अध्यक्ष जगन लिंडा की अगुवाई एवं मार्गदर्शन में सोमवार को रांची जिला कमेटी का विस्तार किया गया। बता दें, अनगड़ा के जोन्हा महुआ ढीपा में हुई बैठक में सर्वसम्मति से झारखंड आदिवासी विकास समिति रांची जिला कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कृष्णा मुंडा को चुना गया। साथ ही जिला समिति में दो उपाध्यक्ष गणेश बेदिया एवं बैजनाथ उरांव को सर्वसम्मति से चुना गया। बता दें, इस पर समिति के भी सदस्यों की सहमति बनी। रिम्स मामले में आज फैसला। रिम्स हॉस्टल में जूनियर और सीनियर छात्रों के बीच हुई मारपीट की घटना के बाद 18 छात्रों को सोमवार से रिम्स हॉस्टल खाली करना होगा। बता दें, रिम्स में इसे लेकर बैठक होने की संभावना है। जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर विकास कुमार ने बताया कि आज से आरोपित छात्रों को रिम्स हॉस्टल खाली करने को कहा गया है। हालांकि इस पर अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि कार्रवाई कब होगी। बता दें कि रिम्स प्रबंधन में 18 छात्रों को हॉस्टल से निकालने का आदेश 12 अक्टूबर को ही जारी कर दिया था। जूनियर नेशनल हॉकी चैंपियनशिप 20 से जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए हॉकी असम की टीम रविवार की देर शाम सिमडेगा पहुंची। हालांकि सिमडेगा के अध्यक्ष मनोज कोनबेगी एवं कमलेश्वर मांझी ने सिमडेगा आगमन पर टीम का स्वागत किया। सभी खिलाड़ियों को ग्राउंड के निकट ही बने भवन में ठहराया गया। यहां उनके लिए तमाम सुविधाएं उपलब्ध कराई गई है। इधर सोमवार को चार टीमें पहुंचेगी। बता दें, इसमें हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र एवं चंडीगढ़ की टीमें शामिल होगी।
आदिवासी जमीन की लूट मची है बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने आदिवासी हितों की अनदेखी का आरोप राज्य सरकार पर लगाया है। रविवार को हेहल बाजार में 22 पढ़ा सभा के बैनर तले आहूत स्थानीय ग्रामीणों की जनसभा में उन्होंने आरोप लगाया कि आदिवासियों की जमीन लूटी जा रही है। सरकारी जमीन पर सबसे पहला हक स्थानीय निवासियों का होना चाहिए। दुर्भाग्य है कि सरकार अधिकारियों के सहयोग से भू माफिया से मिलकर जमीन लूट में लगी है। उन्होंने वैसे लोगों को सचेत करते हुए कहा कि जो लोग सरकार के संरक्षण में सरकारी जमीन पर पैसा फंसा रहे हैं, उन्हें इसकी कीमत एक दिन चुकानी पड़ेगी। रांची रेलवे स्टेशन पर फिर से प्रीपेड ऑटो सेवा शुरू होगी। रांची रेलवे स्टेशन पर एक बार फिर से प्रीपेड ऑटो सेवा शुरू होगी। इससे यात्रियों को सहूलियत होगी। ऑटो वाले अब मनमाना किराया नहीं वसूल सकेंगे। बता दें, स्टेशन से बाहर निकलते ही यात्रियों को पहले ही किराया चुकाना होगा। इसके बाद ऑटो पैसेंजर को उनके गंतव्य स्थल तक छोड़कर आएगा। बता दें, रांची स्टेशन पर पहले भी प्रीपेड ऑटो की सेवा दी जा रही थी, जिसे बीच में ही बंद कर दिया गया था। 2010 में प्रीपेड ऑटो सेवा नगर निगम की ओर से शुरू हुई थी। हिमाचल प्रदेश से चार जत्थों में इकसठ श्रमिकों की वापसी। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिला से झारखंड के श्रमिकों के लौटने का सिलसिला जारी है। बता दें, अब तक चार जत्थों में कुल इकसठ श्रमिकों की वापसी हो चुकी है। सभी श्रमिक खूंटी, तोरपा, बंदगांव आदि क्षेत्र के निवासी हैं। बता दें, ये श्रमिक हिमाचल प्रदेश स्थित Rathi hydro electric power project private limited में काम करने गए थे। मालूम हो कि बीते दिनों हिमाचल प्रदेश में झारखंड के श्रमिकों के साथ मारपीट की घटना हुई थी। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए विशेष अभियान। एक नवंबर से फोटो मतदाता सूची में मतदाता अपना नाम जुड़वा सकेंगे। इसे लेकर एक नवंबर से विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम को शुरुआत हो सकेगी। वैसे लोग जिनकी आयु एक जनवरी 2022 को 18 वर्ष पूरी हो रही है या इससे अधिक है तो मतदाता सूची में निबंधन करा सकते हैं। बता दें, मतदाता सूची में निबंधन के लिए दावा एवं आपत्ति दर्ज करने की अवधि एक नवंबर 2021 से 30 नवंबर 2021 तक है। जो प्रपत्र छः के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। मतदाता सूची में ही त्रुटि सुधार के लिए पूर्व से पंजीकृत मतदाता प्रपत्र आठ में एक ही विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में एक मतदान केंद्र से दूसरे मतदान केंद्र में नाम परिवर्तन के लिए प्रपत्र आठ के माध्यम से आवेदन किया जा सकता है। सोमवार को राजधानी रांची में सुबह से हल्की बारिश हो रही है। बता दें, आसमान में काले मध्यम दर्जे के बादल छाए हुए हैं। आठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दक्षिण पूरब की दिशा से हवा भी चल रही है। वहीं शहर में आर्द्रता का स्तर सौ प्रतिशत है। बता दें, सुबह सात बजे रांची का तापमान इक्कीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के अनुसार शहर में आज दिन भर बादल छाए रहेंगे। इसके साथ ही एक से दो बार तेज मेघ गर्जन और वज्रपात के साथ भारी बारिश होने की संभावना है।
जनजातीय भाषाओं में 550 शिक्षकों की होगी नियुक्ति। झारखंड के विश्वविद्यालयों तथा उनके अंगीभूत कॉलेजों में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं में लगभग 550 शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इनमें सहायक प्राध्यापक, सह प्राध्यापक तथा प्राध्यापक के पद शामिल हैं। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा विश्वविद्यालयों में इन पदों के सृजन की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। पदों के सृजन तथा आरक्षण रोस्टर तय होने के बाद झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी। गिरिडीह में डायरिया का प्रकोप। झारखंड के गिरिडीह जिले में इन दिनों डायरिया का प्रकोप बढ़ता ही जा रहा है। बता दें, गिरिडीह जिले के गांवा प्रखंड के राजपुरा और चिहुटिया गांव में इसका प्रकोप सबसे ज़्यादा है। यहां बड़ी तादाद में लोग डायरिया से ग्रस्त बताए जा रहे हैं। बता दें, डायरिया का प्रकोप दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। प्रखंड में बुजुर्ग से लेकर युवा तक इस बीमारी की चपेट में बताए जा रहे हैं। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.